आज बनारस में 45 मिनट तक हमारे देश के प्रधानमंत्री लगातार झूठ पर झूठ, झूठ पर झूठ बोलते रहे और अंधभगत वहां बैठ करके तालियों पे ताली बजाते रहे। 45 मिनट तक हमारे प्रधानमंत्री जी फेंकते रहे, फेंकते रहे और जितने अंधभगत वहां बैठे थे वो ताली पीटते रहे, ताली पीटते रहे और वो भाइयों और बहनों, भाइयों और बहनों करते रहे। यानी कि एक मदारी का खेल चलता रहा, मदारी डमरू बजाता रहा और जो हमारे अंधभगत हैं, जो बंदर हैं, वो फुदुक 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 के नाच दिखाते रहे पूरे बनारस में। और कितना बड़ा हमारे प्रधानमंत्री ने झूठ बोला है, यह मैं आप लोगों को बता रहा हूं। लेकिन मैं आप लोगों से गुजारिश कर रहा हूं कि आप लोग लगातार इस वीडियो को शेयर करते रहें। अंधभगत यहां से दूर रहेंगे तो ज्यादा बढ़िया होगा। क्रांतिकारी साथी जो किसानों के बेटे हैं, जो मजदूरों के बेटे हैं और जो नौजवान साथी हैं, वो जुड़े रहें, अंधभगत दूर रहें। जब प्रधानमंत्री जी वहां भाषण दे रहे थे तो बड़ी बड़ी लच्छेदार बातें कर रहे थे और उन्होंने कहा कि हम बनारस के अंदर जब आए तो हमने ओवरब्रिज बनवा दिया। जब ओवरब्रिज की बात आई, अरे प्रधानमंत्री जी, वह आपका ओवरब्रिज जिसे कि आपने राफेल की तरह बिना एक्सपीरियंस वालों को टेंडर दिया था, वह जब वह जब गिरता है वहां पे बनारस पे जब पुल का हिस्सा, तो वहां हजारों लोगों की जो है घायल होते हैं और सैकड़ों लोग मौत की नींद सो जाते हैं। यह है आधुनिक विकास आपका बनारस का। उसके बाद हमारे प्रधानमंत्री जी यहीं तक नहीं रुके, वे धर्म का अफीम भी लोगों को पूरी तरीके से सुंघाने की कोशिश किया। उन्होंने कहा कि हमने जो बनारस की सड़क बनवाई है, अब कांवरियों को आने जाने के लिए बड़ा अच्छा सुविधा मिल गया। मिला कि नहीं मिला? तो अंधभगत क्या बोले, मिल गया है, मिला है। उसके बाद उन्होंने कहा कि यह सड़क जो है ये प्रयागराज तक आपको कुंभ मेले में ले जाएगी। अरे प्रधानमंत्री जी, जिसके अंदर आस्था होगी, जिसको जाना होगा, तो वह सड़क नहीं देखता है, लोग पैदल चले जाते हैं। प्रधानमंत्री जी, उस समय आपका सड़क कहां था, उस समय आपकी रेल कहां थी, जब यही बनारस के किसानों के बेटे गुजरात से चलकर इस लॉकडाउन में लाठी खाते हुए पैदल आ रहे थे बनारस में, उस समय आपका कहां था विकास? उस समय आप यही नहीं रुके, आपने एयरपोर्ट की भी चर्चा की और आपने क्या कहा कि बनारस के अंदर जो एयरपोर्ट का काम बहुत तेजी से चल रहा है दुनिया को जोड़ने के लिए, और इलाहाबाद में भी एयरपोर्ट बन गया। अरे प्रधानमंत्री जी, एयरपोर्ट की बात कर रहे थे तो कम से कम अमावसी एयरपोर्ट की बात कर दिए होते लखनऊ में, जिसको आपने बेच दिया अडानी के हाथों। उसको आपकी सरकार ने नहीं बनवाया था, वो किसी के बाप की बपौती नहीं थी, वो किसी के जो है ननिहाल से आया हुआ एयरपोर्ट नहीं था, जो भारत के पांच एयरपोर्ट को आपकी सरकार ने बेचने का काम किया है। कम से कम उसको भी आप बता देते कि हमने बनारस का एयरपोर्ट बनवाया, प्रयागराज का एयरपोर्ट बनवाया, लेकिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को हमने गिरवी रख दिया, उसको गिरवी रख दिया। गिरवी कोई भी चीज तब रखी जाती है जब जिसका मां, जिस मां का बेटा, जिस बाप का बेटा नाजायज औलाद पैदा होता है तो वह जो है घर की संपत्ति को गिरवी रखने का काम करता है। तो कम से कम बता दिए होते कि हमने देश की रेलवे स्टेशनों को बेचने का काम किया, हमने पांच पांच एयरपोर्ट बेचने का काम किया, और आपने, आपने मान्यवर दिल्ली का लाल किला भी बेचने का काम किया, वह भी आपका विकास था। कम से कम उसे भी दिखा देते और उसे भी बता देते। उसके बाद हमारे प्रधानमंत्री जी यही नहीं रुकते हैं। हमारे प्रधानमंत्री जी कहां तक जाते हैं यह मैं आप लोगों को बताऊंगा। नौ पॉइंट पे बात करूंगा, नौ पॉइंट पे। लेकिन इससे पहले आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि IT cell वाले लगातार रिपोर्ट कर रहे हैं, आप इस वीडियो को शेयर करें। ये जो अफवाहों की यूनिवर्सिटी चलवाते हैं, ये गोडसे की पैदाइश, ये लगातार रिपोर्ट कर रहे हैं। इसलिए मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि आप लोग धड़ाधड़ इस वीडियो को शेयर करते जाएं। अगर आप क्रांतिकारी किसान की औलाद हैं तो आप वीडियो को शेयर करते जाएं, और अंधभगत हैं तो दूर रहें, अंधभगत दूर रहें, क्योंकि आज अंधभक्तों की बाट लगनी तय है। जो अंधभगत बैठ के ताली बजा रहे हैं उन अंधभक्तों की बाट लगनी तय है। आप लोग इस वीडियो को शेयर करते रहें, क्योंकि आज मैं तीन बार लाइव आने का प्रयास किया, लेकिन तीन बार ये अंधभगत रिपोर्ट कर करके लाइव को कटवाते रहे। उसके बाद प्रधानमंत्री जी ने क्या कहा जानते हैं? भाइयों और बहनों, हमने बनारस को ऐसा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जो जोड़ा है कि बनारस की सब्जी सऊदी और दुबई पहुंच गई।
कितना बड़ा झूठ, कितना बड़ा झूठ, कितना बड़ा फरेब कि सोच लीजिए कि जो सऊदी और दुबई में आज भारत का नागरिक फंसा हुआ है, वह भारत में आने के लिए कितनी पापड़ बेल रहा है, यह किसी से छुपा नहीं है। जो यात्री अपने जिला मुख्यालय में ट्रेन से चल के, पैसेंजर पे चल के बीस रुपए में पहुंचता था, वो ट्रेन भी बंद है। और जो मुंबई जाता था, मुंबई भी नहीं जा पा रहा है। जो दिल्ली जाता था, दिल्ली नहीं जा पा रहा है। और जो गुजरात जाता था, गुजरात नहीं जा पा रहा है। दो महीने के पहले उसको टिकट नहीं मिल रहा है। और यहाँ जो किसान का लौआ है, किसान का करेला है, किसान का कद्दू है, हमारे प्रधानमंत्री जी कहा दुबई भेज रहे हैं, दुबई पहुंच रहा है। यानी ऐसा लग रहा है कि जैसे विजय माल्या, मेहुल चौकसी, विक्रम कोठारी, ललित मोदी, ये देश का खजाना जो लूट के भागे हैं, ऐसा लगता था, ऐसा उनके भाषण से प्रतीत होता है कि बनारस की सब्जी यही लोग हैं जो दुबई और इंग्लैंड जाके सेटल हो गए हैं। अरे प्रधानमंत्री जी, इतना झूठ मत बोलिए, देश के लोगों को सब कुछ पता है, सब जानते हैं। उसके बाद इन्होंने क्या कहा, चंदौली का भी नाम लिया कि ये चंदौली के किसानों ने जो काला धान पैदा किया है वह ऑस्ट्रेलिया में आठ सौ रुपए किलो बिक रहा है। अरे मैं पूछना चाहता हूं प्रधानमंत्री जी, मैं भी किसान का बेटा हूं। काला चावल, बैगन, करेला, लौकी पूरे लॉकडाउन में कोई दो रुपए में पूछने वाला नहीं था और आप बेवकूफ बना रहे हैं। उसके बाद प्रधानमंत्री ने क्या कहा, इन्होंने कहा कि धान अठारह सौ रुपए क्विंटल बिक रहा है। मैं ये पूछना चाहता हूं प्रधानमंत्री जी, मैं पूरे उत्तर प्रदेश के किसानों से पूछना चाहता हूं कि क्या किसी का धान अठारह सौ रुपए क्विंटल बिका है क्या? मेरा खुद का धान नहीं बिका है। पिछले साल मैं चौदह सौ रुपए में धान बेचा था, इस बार मजबूरी में ग्यारह सौ रुपए में धान बेचना पड़ रहा है। ग्यारह सौ रुपए में क्या किसी का धान अठारह सौ रुपए में बिका है? यानी तैंतीस परसेंट नुकसान हुआ है पिछले साल से इस साल में। लेकिन हमारे प्रधानमंत्री जी क्या कह रहे हैं कि बनारस का किसान तो माला माल हो गया है। ऐसा लगता है कि बनारस के जितने किसान थे वो सारे के सारे अडानी और अंबानी का जितनी संपत्ति है वो सब खरीद लेंगे चंद्र मिनट में, वो सब खरीद लेंगे। उसके बाद प्रधानमंत्री ने एक बात और कही जो कि वह भी झूठ ही है। उन्होंने कहा कि सतहत्तर हजार करोड़ रुपए हमने सिंचाई योजना में लगा दी। आप लोगों से मैं पूछना चाहता हूं कि क्या आपके यहां कोई ट्यूबवेल चल रहा है क्या? जितने भी पुराने ट्यूबवेल लगे थे सरकारी, क्या आपके गांव का कोई नलकूप चल रहा है? एक भी नलकूप नहीं चल रहा है, लेकिन सतहत्तर हजार करोड़ रुपए का घोटाला हो गया। ये मैं नहीं कह रहा हूं, हमारे प्रधानमंत्री जी आज बनारस में बोल रहे थे, अपने भाषण में स्वयं कह रहे थे कि सतहत्तर हजार करोड़ रुपए सिंचाई में हमने खर्च कर दिया। अरे प्रधानमंत्री जी, झूठ की भी हद होती है, इतना भी झूठ मत बोलिए। आप लगातार कह रहे हैं कि हमने विकास पर विकास, विकास पर विकास कर दिया। अगर आपको अपने बनारस के विकास पर इतना विश्वास था, इतना भरोसा था, तो एक फौजी का, एक सिपाही का आप पर्चा नहीं खारिज करवाते। अगर आपको अपने विकास की इतनी हैसियत थी, अपने विकास पर इतना विश्वास था, अपने विकास पर इतना कॉन्फिडेंस था, तो उस फौजी तेज बहादुर के सामने आपको चुनाव लड़ना चाहिए था, उसका पर्चा नहीं खारिज कराना चाहिए था। लेकिन आपको पता था कि हमारा झूठ, हमारा फरेब जनता के सामने खुल चुका है और एक फौजी आके हमको ललकार रहा है और जो हमारा छप्पन इंच का सीना है उसको ये फुसका करके चौबीस इंच कर देगा। इसलिए आपने उसका पर्चा खारिज करवाया, इसलिए आपने पर्चा खारिज कराया। अगर हिम्मत थी आपको तो ये किसान के बेटे के सामने आप चुनाव लड़ते। अगर आपने वहां के किसानों को, अगर आपने डालमिया बनाया था, अडानी बनाया था, अंबानी बनाया था, तो आप चुनाव जीत जाते, वो फौजी चुनाव नहीं जीतता। लेकिन आपको पता था कि हमारा झूठ, हमारा फरेब एक फौजी आके यहां खोलेगा और हमको चुनाव यहां से हरा देगा। लगातार रिपोर्ट हो रही है वीडियो में, जितने ही अंधभगत हैं, पूरी आईटी सेल भाजपा की लग चुकी है, पूरी भाजपा की आईटी सेल लग चुकी है। ये जो अफवाहों की यूनिवर्सिटी चलवाते हैं, ये गोडसे की पैदाइश, ये लगातार रिपोर्ट कर रहे हैं। इसलिए मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि आप लोग धड़ाधड़ इस वीडियो को शेयर करते जाएं। मैं आप लोगों को यह कहना चाहता हूं कि इन बहुरूपियों से बचिए। आज हमारे देश का किसान दिल्ली में जाके आंदोलन कर रहा है, दिल्ली में लड़ रहा है, इनके अंधभक्त जो हैं उनके इशारों पर उनके ऊपर गोली दागी जा रही है और इनके अंधभक्त किसानों के झुंड में घुस करके पाकिस्तान के समर्थन में नारे लगा रहे हैं, खालिस्तान बनाने की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि किसान जो है ये देश तोड़ने की बात करता है। देश तोड़ने की बात यही लोग करते हैं जो गोडसे समर्थक हैं, जो गांधी के हत्यारे हैं और जो अंबेडकर की मूर्तियां तोड़ते हैं, अंबेडकर के जो है संविधान से जलन रखते हैं। ये वही लोग हैं जो देश पर विश्वास नहीं करते हैं, देश की संविधान पर नहीं विश्वास करते हैं। आपने अगर अधिक जानना है इनके बारे में तो आप नागपुर मुख्यालय के बारे में पढ़िए कि 50 साल तक इन लोगों ने नागपुर मुख्यालय पर तिरंगा झंडा नहीं लगाया था। संविधान में जलाते थे, संविधान की बात नहीं करते थे, संविधान में इसका विश्वास नहीं था। इसलिए देश विरोधी ताकतें जो है अब वो लगातार सत्ता की तरफ जा रही हैं, इसलिए ये देश विरोधी काम कर रहे हैं। कभी एयरपोर्ट बेच रहे हैं, कभी रेल बेच रहे हैं, कभी स्कूल बेच रहे हैं। अब तो किसानों को भी जमीनें भी ये बेचने की तैयारी कर लिए हैं। किसान आंदोलन क्यों कर रहा है दिल्ली में? किसान आंदोलन दिल्ली में इसलिए कर रहा है कि ये किसानों के विरोध में, किसानों को खत्म करने के लिए एक ये तीन तीन अध्यादेश लाए हैं। मैं ये कहना चाहता हूं कि ये जो अंधभक्त हैं, गंध भक्त हैं, गोबर भक्त हैं, ये अफवाह रचते हैं। आपको कभी पाकिस्तान का समर्थक बताएंगे, कभी आपको अफगानिस्तान का समर्थक बताएंगे, कभी आपको कांग्रेसी बताएंगे। तो इनके कहने में आप मत आइए, इनके कहने में आने की जरूरत नहीं है। आप अपना काम करते रहिए, ये अंधभक्तों का जो काम है ये अपना काम करते रहेंगे। आपने देखा होगा कि ये किसान विरोधी जो बिल लाए हैं वह क्या है, मैं आपको बताता हूं। ये तीनों बिल क्या हैं यह मैं आपको बता रहा हूं कि इनका पहला बिल ये है कि व्यापारियों को भंडारण करने के लिए पूरी छूट दे दी है कि आप असीमित भंडारण कर सकते हैं, चाहे आलू हो, प्याज हो, टमाटर हो। और जब वो भंडारण शुरू होगा तो ये असीमित दाल भंडारण कर लेंगे, प्याज भंडारण कर लेंगे, आलू भंडारण कर लेंगे। और उसके बाद जब किसानों का खत्म हो जाएगा तो बेचेंगे क्या रेट? सौ रुपए किलो। आज आलू क्या रेट है? आज आलू जो है पैंतालीस सौ रुपए कुंटल है। जो आलू किसानों की पांच सौ रुपए कुंटल खरीदी गई है वो पैंतालीस सौ रुपए में आज आलू बेची जा रही है। प्याज आज क्या रेट है? सौ रुपए किलो बिक रही है। टमाटर क्या रेट है? चालीस रुपए किलो, पचास रुपए किलो बिक रहा है। तो ये यही करना चाह रहे हैं, असीमित भंडारण करना चाह रहे हैं। और उसके बाद किसानों को क्या कर रहे हैं कि जो सरकारी मंडी में अपना अनाज बेचते थे उसको प्राइवेट मंडी में बेचें।
अडानी और अंबानी के हाथों बेचें, और अडानी और अंबानी जब उसको खरीदेंगे औने पौने दाम में, उसके बाद ले कहां जाएंगे, उसको भंडारण करके बेचेंगे। हमें कहते हैं कि अगर सरकार कह रही है कि किसान को पूरी तरीके से छूट दे दिया, चाहे जहां लेके अपना अनाज बेचे, तो क्या पहले प्रतिबंध लगा था क्या? किसान तो पहले भी चाहे जहां बेच सकता था, कोई प्रतिबंध तो था नहीं। तो ये बेवकूफ बनाने का तरीका है कि पूंजीपति जहां चाहे वहां लेके जाए। उसके बाद असीमित भंडारण, अरे किसान के पास जमीन दस बीघे है तो असीमित तो एक लाख टन कहां से वो जो है भंडारण कर लेगा आलू का, एक लाख टन प्याज का भंडारण कहां से कर लेगा? वो नहीं करेगा। उसके बाद यानी कि उसको प्राइवेट लोगों से जुड़ने की पूरी तैयारी कर ली है, असीमित भंडारण कर लें। उसके बाद जब एक किसान जो है अपनी जमीनें लीज पर दे, पूरी तरीके से उसकी तैयारी इन लोगों ने कर लिया है। और ये फेंकने में बहुत माहिर हैं। और हमारे मोदी जी जो बनारस में फेंक रहे थे तो उन्होंने बुलेट ट्रेन का नाम एक बार भी नहीं लिया, एयरपोर्ट का नाम लिया, हवाई जहाज का नाम लिया, लेकिन उन्होंने जो है एक बार भी बुलेट ट्रेन का नाम नहीं लिया, जो कि जापान से जाकर एक लाख करोड़ का कर्जा लाए थे, वह कहां गया उसका कोई अता पता नहीं है। बुलेट ट्रेन की बात तो छोड़ दीजिए साहब, इनसे तो पैसेंजर नहीं चल रही है। क्या कोई पैसेंजर चल रही है क्या? कोई मेल ट्रेन चल रही है क्या? कोई एक्सप्रेसवे एक्सप्रेस चल रही है क्या? एक भी नहीं चल रहा है इनसे, और ना तो चलेगा। बुलेट ट्रेन जो चला रहे थे, उस बुलेट ट्रेन का हुआ क्या जनाब? एक बार बता तो देते बनारस वालों को और बनारस की धरती पर कि हमने जो बुलेट ट्रेन लाया था वो कहाँ चली गई, किस बिल में छुप गया, वो कहाँ नहीं चल रहा है। ये जो बेचने का तरीका है, हमें तो लग रहा है कि वो बुलेट ट्रेन बनने से पहले अडानी के हाथों बिक चुकी, बिक गई होगी बनने से पहले।